So hello and welcome you all, I am Rohit from Mahajan Trader. So आज इस वीडियो में हम बात करेंगे Indian Oil Corporation लिमिटेड की। तो वीडियो को आगे कंटिन्यू करूँ उससे पहले अगर अभी तक आपने मेरे चैनल the Mahajan Trader को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर देना। साथ ही आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हो जिसकी लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। वहाँ आपको निफ्टी और बैंक निफ्टी की काफ़ी कुछ अपडेट्स मिलने वाली है, तो प्लीज़ जाकर एक बार चेकआउट ज़रूर करना। तो वीडियो को करते हैं कंटिन्यू। तो IOC की अगर हम बात करें तो दो इम्पॉर्टेंट न्यूज़ स्टॉक में सामने आ रही है, प्लस इसमें क्या आने वाले टाइम में हमें बोनस मिलेगा या नहीं, तो उसको लेकर भी काफ़ी कुछ चीज़ें हैं जो हम डिस्कस करेंगे। IOC की अगर हम बात करें तो स्टॉक में एक सौ अड़सठ रुपये के अराउंड तक की क्लोजिंग मिली, वन सिक्स एट के अराउंड तक की क्लोजिंग है और गैप अप ओपन हुआ था शेयर कल के दिन। अगर देखें तो मॉर्निंग में ही गैप अप हुआ, उसके बाद स्टॉक ने काफ़ी अच्छे रिटर्न्स भी दिए हैं, लगभग दो रुपये साठ पैसे के अराउंड तक की तेज़ी रही नौ पंद्रह से दो बजकर पैंतीस मिनट तक। उसके बाद गिरावट रही, इस वजह से स्टॉक एक रुपये अस्सी पैसे तक के ही रिटर्न दे पाया। तो ओवरऑल रिटर्न्स की अगर बात करें तो शेयर काफ़ी अच्छे रिटर्न देता हुआ नजर आ रहा है पिछले पाँच दिनों में भी। पिछले पाँच दिनों की भी अगर हम बात कर ले तो स्टॉक लगभग छः रुपये पचास पैसे के अराउंड तक की अच्छी तेज़ी बता चुका है। बात करें एक महीने की तो स्टॉक में एक डंप भी देखने को मिला। यहाँ पर अगर देखिए 6 मार्च के बाद स्टॉक में काफ़ी बड़ी गिरावट आई थी, लगभग बाईस रुपये शेयर गिर गया था। बट उसके बाद 19 मार्च से लेके 28 मार्च तक शेयर में बारह रुपये पचहत्तर पैसे तक की एक अच्छी तेज़ी भी नज़र आ जाती है और काफ़ी अच्छे रिटर्न्स भी हैं जो स्टॉक में हमें देखने को यहाँ पर मिल जाते हैं। तो ओवरऑल जो रिटर्न्स हैं वो काफ़ी अच्छे हैं और उम्मीद है हमें कि आगने वाले टाइम में भी ऐसे ही रिटर्न हमें आगे देखने को मिलेंगे। ठीक है, तो आगे बढ़ते हैं, अब बात करें यहाँ पर अगर देखें तो काफ़ी इंटरेस्टिंग न्यूज़ कल के दिन आई थी और आज भी एक बड़ी न्यूज़ आई है। यहाँ पर जो IOC है उन्होंने यहाँ पर काफ़ी बड़ा प्रोजेक्ट दिया है एक कंपनी को जिसका नाम है जेड वर्क। तो Z Work bags order from Indian Oil to set up over 1400 EV fast chargers. तो यहाँ पर अगर देखें जेड वर्क को ये बड़ा ऑर्डर मिला है, तो ये ऑर्डर की अगर बात करें तो 1400 EV फास्ट चार्जर्स यहाँ पर सेट करने का प्रोजेक्ट है। इंडियन ऑयल जो है यहाँ पर IOC जो है उन्होंने लगभग 6000 चार्जर्स का टेंडर दिया है 40 EV सप्लायर्स को अक्रॉस द कंट्री. तो ये काफ़ी बड़ी चीज़ यहाँ पर हमें नज़र आ जाती है और इसका बेनिफिट मिलने वाला है IOC को मंडे के दिन, यानी नेक्स्ट ट्रेडिंग सेशन यहाँ पर अच्छी तेज़ी हमें देखने को मिल सकती है। तो 40 EV suppliers across the country यहाँ पर पार्टिसिपेट कर रहे हैं और इसमें से जो बड़ा ऑर्डर है वो जेडवर्क को मिला है, तो ये काफ़ी अच्छी चीज़ है। तो बिल्कुल इसका बेनिफिट दोनों को ही यहाँ पर मिलने वाला है, तो इस पॉइंट का भी आप ध्यान रख सकते हो। तो यहाँ पर अगर देखिए चेन्नई रिफाइनरी Expansions cost goes up. तो यहाँ पर जो है IOC की ओर से कहा गया है कि चेन्नई रिफाइनरी जो है उसमें जो प्रोजेक्ट की कॉस्ट थी उसे बढ़ा दिया है। तो यहाँ पर पूरी न्यूज़ क्या है, तो यहाँ पर आप देख सकते हो state owned Indian Oil Corporation IOC on Thursday said it will raise its stake in the joint ventures building 9 million tons refinery at Chennai to 75% after the cost to the project accession. तो यहाँ पर अगर देखें तो यहाँ पे जो इन्होंने पैसा बढ़ाया है उसके बाद यहाँ पर जो चेन्नई रिफाइनरी है उसमें यहाँ पर इनका स्टेक बढ़ जाता है। तो ये न्यूज़ है। Originally IOC its a subsidiary Chennai Petroleum Corporation CPCL were to hold 25% stake in joint ventures that was that was to build new unit adjacent. तो यहाँ पर अगर देखें तो यहाँ पर जो कॉस्ट ऑफ प्रोजेक्ट है, कॉस्ट ऑफ द प्रोजेक्ट जो थी वो यहाँ पर अगर देखें पहले 29,361 करोड़ थी, ठीक है, 29,361 करोड़ के अराउंड थी। अब इन्होंने बढ़ाकर सीधा 33,023 करोड़ कर दिया है। तो ये काफ़ी अच्छी चीज़ हमें नज़र आती है। इन्होंने जो पैसा है वो इसमें बढ़ाया है, तो इस वजह से स्टॉक में एक अच्छे जंप होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। तो बड़े लेवल पर इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं, लगभग 12.5% से यहाँ पर अगर देखें इंक्रीज़ इन्होंने किया है इन्वेस्टमेंट को 3662 करोड़ यहाँ पर बढ़ाकर ये देने वाले हैं। तो ये काफ़ी हद तक पॉजिटिव चीज़ हमें नज़र आती है और देखना होगा इस न्यूज़ का शेयर के ऊपर क्या इफेक्ट पड़ता है। हालांकि लास्ट ट्रेडिंग सीजन तो स्टॉक ने काफ़ी अच्छे रिटर्न्स दिए हैं, इस पॉइंट के ऊपर भी आपको ध्यान रखना चाहिए। क्या IOC में आने वाले टाइम में बोनस मिलेगा? तो बेसिकली अगर आप देखो तो एक बोनस कंपनी रही है और यहाँ पर अगर देखें 2023 में पहली बार इसने बोनस दिया था वन इस टू टू का। उसके बाद कंटिन्यूसली अगर आप देखोगे लगभग फाइव टाइम्स बोनसेस मिले हैं। 2009 में बोनस मिला, फिर यहाँ पर डायरेक्ट 2016 में मिला, फिर 2018, फिर 2022। तो 2016 के बाद अगर देखें तो कम ईयर के गैप के साथ इन्होंने बोनस देने स्टार्ट किया है। और 2018 से लेके अगर देखें सीधा 2022 में ही बोनस दिया है कंपनी ने। तो यहाँ पर अगर देखें मिनिमम दो से एक से दो साल का गैप तो रखती ही रखती है कंपनी, ठीक है। तो हालांकि 2018 से 2022 तक काफ़ी बड़ा गैप हो गया, बट एक्सपेक्टेड है कि अगर शेयर 200 प्लस चले जाता है तो कहीं ना कहीं ये बोनस के अनाउंसमेंट कर सकता है। तो बोनस के अनाउंसमेंट होने के चांसेस थे, इस साल ज़्यादा थे, बट शेयर में बड़े फॉल भी हमें देखने को मिला, जिस वजह से स्टॉक में जो प्राइस है अभी भी अंडर वैल्यूड है। और बोनसेस हमें तभी मिलते हैं जब स्टॉक का प्राइस ओवर वैल्यूड हो, तभी हमें बोनसेस यहाँ पर मिलते हैं। तो इस पॉइंट के ऊपर भी आप ध्यान रखो।
IOC में यहाँ पर अगर देखें वॉल्यूम क्या कहता है, तो वॉल्यूम भी एक इंपॉर्टेंट चीज़ है। तो वॉल्यूम की अगर हम बात कर ले तो यहाँ पर क्लियरली आप देख सकते हो दो करोड़ के अराउंड तक का एक ट्रेड वैल्यू हमें देखने को मिल रहा है। दो करोड़ के अराउंड तक का ट्रेड वैल्यू स्टॉक में हमें देखने को मिला। और एस्टरडे की भी अगर हम बात करें तो एस्टरडे भी तीन करोड़ के अराउंड तक का ट्रेड वैल्यू हमें देखने को मिलता है। तो ओवरऑल जो यहाँ पर वॉल्यूम है, वॉल्यूम भी इंक्रीज़ हो रहे हैं, तो इस पॉइंट के ऊपर भी आप ध्यान रख सकते हो। लेवल्स क्या कहते हैं, तो लेवल्स को भी हम डिस्कस कर लेंगे, क्या लेवल्स हैं IOC में। तो यहाँ पर हम आ जाते हैं IOC में, पहले बात करेंगे फाइव मिनट के टाइम फ्रेम पर। तो फाइव मिनट के टाइम फ्रेम पर अगर हम देखें तो काफ़ी हद तक अपसाइड डाउन मोमेंटम रहे। स्टॉक में जो सिमेट्रिकल टाइप पैटर्न हमने डिस्कस किया था उसके हिसाब से हमें अच्छा रिटर्न मिला। पहले हमने यहाँ पर अगर देखें तो एक falling wedge type pattern, pole and flag type pattern के बारे में डिस्कशन किया था। यहाँ पर मैंने बताया था आपको कि एक pole and flag type pattern बन रहा है, तो इस pole and flag type pattern में ब्रेकआउट अगर मिलता है शेयर अच्छे रिटर्न देगा। फिर उसके बाद ये ऊपर गया, फिर सिमेट्रिकल टाइप पैटर्न बना, फिर ब्रेकआउट मिला, गैप अप हुआ, फिर उसके बाद गया, फिर शेयर जो है यहाँ से सीधा डाउन साइड की ओर आना स्टार्ट हो गया। डाउन साइड की ओर आने के बावजूद भी स्टॉक में अगर देखोगे तो अट्ठाईस तारीख के दिन एक वी शेप रिकवरी आ गई। सत्ताईस तारीख में ऊपर तो गया था बट डाउन साइड की ओर भी आया, बट अट्ठाईस तारीख के दिन एक वी शेप रिकवरी आ गई और धीरे धीरे ऊपर जाने की तैयारी में था, बट अगेन लास्ट मोमेंट पे भी गिरावट हमें देखने को मिली। और यहाँ पर अगर देखें तो मंडे के लिए थोड़े कंफ्यूजिंग आंकड़े हो जाते हैं, बट यहाँ पर अगर देखा जाए तो गिरावट के चांसेस बढ़ जाते हैं क्योंकि आ, कुछ पॉइंट्स ऐसे हैं जहाँ पर एक गैप अप हुआ था शेयर, पंद्रह मिनट के चार्ट फ्रेम पर हम देख लेते हैं तो गैप अप ओपनिंग भी स्टॉक में हुई थी, तो उन गैप्स को फील करने के लिए भी हाईली चांसेस बन जाते हैं कि ये शेयर जो है डाउन साइड की ओर आ जाए। तो ये वाला लेवल अगर देखिए एक एज अ सपोर्ट का काम कर रहा है, एज अ सपोर्ट लेवल है ये, जहाँ पर अगर देखोगे एक सपोर्ट नज़र आते हैं और यहाँ से अगर ब्रेकडाउन आता है तो स्टॉक में कहीं ना कहीं एक फॉल आ सकते हैं। बट ऐसा नहीं है कि ट्रेड लाइन ब्रेक हो गई फॉल आ गया। यहाँ पर ए जो पॉइंट है, ए वाला जो लेवल है, ए ब्रेक होना चाहिए तभी यहाँ पर फॉल आएगा। और जो डाउन साइड की ओर से जो गैप पेंडिंग पड़ा है तो ये जो गैप है इसे फील करने के लिए IOC नीचे की ओर आ सकता है। तो इस पॉइंट के ऊपर भी आप ध्यान रख सकते हो। तो गिरावट अगर आती है तो इस लेवल तक आएगा। कौन सा ये लेवल है, तो ये 158, 159 के अराउंड तक का लेवल है। ये गैप पेंडिंग पड़ा है तो इस गैप को फिल करने के लिए ये डाउन साइड की ओर आ सकता है। तो देखेंगे आगे क्या होता है। तो ओवरऑल काफ़ी कुछ चीज़ें जो है IOC को लेकर हम डिस्कस कर चुके हैं। तो I hope आपको ये वीडियो हेल्पफुल और अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। साथ ही टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करो जिसकी लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में, वहाँ निफ्टी बैंक निफ्टी की अपडेट आपको मिलने वाली है, जाकर चेकआउट कर लो। Thank you.